Assalamu alaikum to my YouTube students. How are you all? Hope that you all are fine. Welcome to Tutor Online. Students, today we are going to solve the question of algebra. Algebra के इस क्वेश्चन में हम लोगों ने एडिशन परफॉर्म करना है और हमारे पास तीन expressions हैं, ठीक है। Six a plus eight b minus seven c, two b plus c minus four a and a minus three b plus two c. आप लोग देख सकते हैं इसमें एक्स वाई जेड नहीं है, इसमें जो लेटर्स यूज़ हुए हैं वो ए बी सी के। अच्छा स्टूडेंट्स, ऐड करने से पहले एक बात आप लोगों ने ध्यान रखनी है, ध्यान में रखनी है कि तीनों expressions में जो ऑर्डर है लेटर्स का वो सेम हो, यानी अगर इसमें ए की टर्म्स पहले आ रही हैं, बी के बाद में सी की पहले, फिर सबसे एंड पे, इसी तरह इसमें भी ऐसे ही होना चाहिए और इसमें भी ऐसे ही होना चाहिए। लेकिन आप लोग यहाँ देख सकते हैं यहाँ है two b plus c minus four a, यानी ए की टर्म बाद में आ रही है, तो हमने इसको भी ठीक करना, हमने ए वाले को पहले लेकर आना है। तो हम ये कैसे करेंगे, हम इसको Horizontal Method को यहाँ पे फॉलो कर रहे हैं। आप लोगों ने तीनों टर्म expressions को ब्रैकेट में राइट करना है, जो कि आप लोगों का स्टेप वन है। लास्ट वीडियो में हम लोगों ने ये देखा था कि किस तरह स्टेप वाइज हम लोग हॉरिजॉन्टल और मेथड को फॉलो करते हैं। अगर आप लोगों ने वो वीडियो नहीं देखी तो आप लोग वो वीडियो देख सकते हैं। अच्छा, मैंने यहाँ क्या करना है, मैंने ए की टर्म पहले लिखनी है, minus four a plus two b plus c, ठीक है। ए बी एंड सी, यहाँ पे भी यही ऑर्डर है, A B and C, A B and C, ठीक है। अब तीसरी मैंने लिखनी है plus a minus three b minus two c. ये हो गया मेरे पास स्टेप नंबर वन। अब स्टेप टू में मैंने क्या करना है, ब्रैकेट्स खोल देनी है, plus minus minus four a plus two b plus plus plus, ठीक है। ये देखें, ये जो प्लस हैं स्टूडेंट्स, ये ब्रैकेट के अंदर हर सिंबल से मल्टीप्लाई होगा, plus minus minus plus plus plus. Now the step three is, आप लोगों ने ए की टर्म्स अलग करनी है, बी की टर्म्स अलग करनी है और सी की टर्म्स को अलग करना है, ठीक है। सिक्स से अब दूसरी ए वाली टर्म है माइनस फोर ए, मैं डबल अंडरलाइन कर रही हूँ उनको ताकि आप लोगों को पता चल जाए। ये देखें, ये तीनों ए वाली टर्म्स है, मैंने तीनों यहाँ पे इकट्ठी राइट कर लिया, ठीक हो गया। अब बी वाली टर्म्स को मैं सिंगल अंडरलाइन कर रही हूँ, ये तीनों बी वाली हैं, plus eight b plus two b minus three b, ठीक हो गया। मैं डॉट लगा रही हूँ सी वाली पे, ये तीनों सी की हैं, यानी minus seven c plus c and minus two c. Equal का साइन अब यहाँ पे दोबारा आएगा algebra में, यहाँ पे लेफ्ट साइड पे आप लोग इक्वल का साइन जो है वो हमेशा राइट करते हैं। अब आप लोग इसको ऐड कर लें, six a minus four a plus a, सिक्स में से आप फोर माइनस करेंगे तो टू ए, टू ए में आप लोग ए बाइट ऐड करेंगे, वन ए ऐड करेंगे तो आप लोगों के पास आएगा थ्री ए। ठीक है, ये यहाँ देखें साइड पे मैं आप लोगों को करके दिखा देती हूँ। Six A minus four A plus A यानी वन ए। ये सिक्स प्लस का है, सिक्स में से फोर माइनस होंगे क्योंकि प्लस माइनस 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 कर दिया आप लोगों ने तो आप लोगों के पास क्या आएगा, टू, टू ए यहाँ पे बचे। अब यहाँ पे आ गया टू ए और नीचे है वन ए, दोनों में ऐड का सिंबल है। आप लोगों ने क्या करना है, ऐड परफॉर्म करना है यहाँ पे एडिशन थ्री ए, तो हमारे पास क्या आया थ्री ए। अब इसी तरह से plus eight B and two B plus किए तो टेन बी, टेन बी से बी में से आप लोग थ्री बी माइनस कर देंगे तो आप लोग के पास आएगा सेवन बी। अब आ जाए यहाँ पे minus seven C plus C and two minus two C, minus plus minus minus कर दिया आप लोग सेवन सी में से वन सी, आप लोगों के पास क्या आएगा, ये देखें minus seven C and plus seven C, six C. अब यहाँ पे सिंबल किसका आएगा, माइनस का। सिंबल हमेशा बड़ी वैल्यू का आता है। यहाँ पे भी देखें मैंने टू के साथ बड़ी वैल्यू का सिंबल लगाया। अच्छा जी, सिक्स सी आ गया, सिक्स सी के बाद है two C, minus two C, minus minus plus होना है इसने, सिंबल बड़ी वैल्यू का जो क्या है माइनस, प्लस किया तो eight C, minus eight C. So the answer is three A plus seven B minus eight C. Getting. अच्छा, यहाँ पे आप लोगों को थोड़ी डिफ़िकल्टी होगी कि मैंने सिंबल्स किस तरह से राइट किए हैं। इसके अंडरस्टैंडिंग के लिए एक अलग से वीडियो है स्टूडेंट्स, आप लोग चैनल पे वो वीडियो देख सकते हैं। मैं सजेशन में भी उसका लिंक दे दूँगी, आप लोग वो वीडियो देख सकते हैं कि किस तरह से algebra में हम सिंबल्स यूज़ करते हैं और किस वैल्यू के साथ कौन सा सिंबल राइट करते हैं। Getting. So hope that you understand it students. ये था Horizontal Method. अब इसको हम लोग करेंगे Column Method के थ्रू। तो जिस स्टूडेंट्स ये देख सकते हैं कि मैंने यहाँ पे Column Method में इन तीनों एक्सप्रेशंस को column wise राइट कर दिया। अब देखें plus six C minus sorry plus six A minus four A and plus A यानी वन ए, सिक्स एंड फोर इनके दरमियान क्या सिंबल बन रहा है, प्लस माइनस माइनस, तो माइनस कर दें, आप लोगों के पास आएगा two A, two A plus one A three A. अब आ जाए यहाँ पर देखते हैं ये प्लस है या माइनस है, eight A sorry eight B and two B ten B plus के साथ ten B, ten B and minus plus ten B and minus three B, आप लोगों के पास क्या आएगा seven B, plus minus minus, symbol बड़ी वैल्यू का, सो बड़ी वैल्यू का सिंबल यहाँ पे एंड सेवन बी। अब इसको हम लोग करते हैं minus seven C and one C, ठीक है, प्लस वन सी, क्या होगा minus seven C plus one C, symbol बड़ी वैल्यू का, प्लस माइनस माइनस कर दिया जी सिक्स सी, ठीक है, सिक्स सी Minus two c. Simple सबसे पहले बड़ी वैल्यू का लगा लें जो कि सिक्स के साथ माइनस है। सिक्स में से minus minus plus six plus two eight, so eight c minus eight c. देखिए सिंबल माइनस का है लेकिन किया हम लोगों ने यहाँ पे एडिशन है। गेटिंग? सो आंसर आप लोग देख सकते हैं वही आया जो मेरे पास Horizontal Method में आया था। Getting? So students, hope that you understand it. If you like the video then please subscribe this channel. Thank you so much.